Hello guys, welcome to Medha IAS Haldwani online platform. So guys, आज लोग आज जो है हम लोग बात करने वाले हैं जीएसटी की, ठीक है ना। एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है आगामी जो भी परीक्षा होने वाली है उसके लिए। तो GST goods and service tax पूरा फुल फॉर्म है इसका, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है। तो एक एक पॉइंट को इसे कवर करेंगे हम, एक एक पॉइंट कोई भी पॉइंट छूटेगा नहीं, ठीक है। तो जीएसटी सबसे पहले जो लागू हुआ था गाइस, ये हुआ था फ्रांस में और ये हुआ था 1954 में ये लागू हो गया था। कहाँ पर? फ्रांस में, ठीक है। बात करते हैं भारत में कब लागू हुआ। तो भारत में गाइज एक जुलाई 2017 से भारत में लागू हुआ है, ठीक है। पहला जो राज्य है जीएसटी लागू करने वाला वो है असम और उत्तराखंड का इसमें स्थान है पांचवा। जीएसटी लागू करने वाला पांचवा राज्य जो है उत्तराखंड है। अच्छा, जो जीएसटी मॉडल है ये किस देश पर आधारित है? जैसे संविधान है ना, विभिन्न स्रोतों से लिया गया है सभी देशों के, तो ये कनाडा पर आधारित है। कनाडा पर जीएसटी मॉडल जो है भारत का आधारित है, लेकिन जीएसटी की शुरुआत सबसे पहले फ्रांस में हुई थी 1954 में। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति द्वारा दिया गया था और ये दिया गया था, सॉरी, ये जो समिति है इसका जो गठन किया गया था वाजपेयी जी की सरकार में, गठन वर्ष 2003 में किया गया था, ठीक है। एक एक पॉइंट इंपोर्टेंट है गाइज जीएसटी में, ठीक है। जीएसटी के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वह हैं अमिताभ बच्चन, ठीक है। और जीएसटी जो है आर्टिकल 279 ए के तहत जो है इसको लागू किया गया, याद रखिएगा। जो जीएसटी परिषद है कुल सीमित जो सदस्यों की संख्या है टोटल 33 इसमें मेंबर। एक सौ बाईसवें संविधान संशोधन के तहत जीएसटी को जो है वह पारित किया गया था, लेकिन जब कानून बना तो एक सौ एकवें संविधान संशोधन के तहत ये जीएसटी लागू हुआ, ठीक है ना। अधिनियम संशोधन हुआ था एक सौ बाईसवां, लेकिन पारित हुआ था, सॉरी लागू हुआ था 101 में, ठीक है। जीएसटी का पूरा नाम तो हम पहले पढ़ चुके हैं, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। थोड़ा सा ऊपर नीचे डेट हो गया है। पहले 3 अगस्त 2016 को ये राज्यसभा में पेश हुआ और वहाँ पास हुआ। आगे जो है 8 अगस्त 2016 को लोकसभा में भी पारित हो गया और 8 सितंबर 2016 को राष्ट्रपति द्वारा जो है इसे पारित कर दिया गया। जीएसटी के जो पक्ष में गए इस वोट गए 636 गए और विपक्ष में गए ग्यारह वोट मात्र, ठीक है। ये राज्यसभा लोकसभा दोनों का रेशियो है, ठीक है।
चलिए फिर से जीएसटी को और अच्छे से जानते हैं। जीएसटी जो है गाइज़ एक टाइप का अप्रत्यक्ष कर है। डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स जो हम बोलते हैं प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर, तो ये अप्रत्यक्ष कर है, बहुस्तरीय है और गंतव्य आधारित है, ठीक है। बाकी डिटेल में और बात करेंगे इसकी जब हम टैक्स सिस्टम पढ़ेंगे अपने अगले टॉपिकों में। जो जीएसटी पंजीकरण संख्या है, जो डिजिट है, ये पंद्रह डिजिट का होगा, याद रखना पंद्रह डिजिट का। अगर कोई जीएसटी की चोरी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसे पाँच वर्ष का कारावास हो सकता है, ठीक। बात करते हैं नेक्स्ट जीएसटी की दरें। पांच टाइप की दरें हैं, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent और ट्वेंटी एट परसेंट, ठीक है गाइज। थोड़ा सा अब इसमें देखते हैं कि किसमें क्या रेशियो है और किसको रखा गया है। जीरो परसेंट में गाइज जो डेली यूजेस की चीज़ें हैं उनको रखा गया है, जैसे दूध, दही, फूल, स्टेशनरी, नमक, आटा, अखबार, चिकन वगैरह, ये आ गया, ठीक। पाँच प्रतिशत में जो रखा गया है शूज, ट्रेन, बस, ढाबे, कोल्ड ड्रिंक, मसाले, दवाएं। बारह प्रतिशत में फ़ैन और मोबाइल, एटीन परसेंट में एसी व थ्री स्टार होटल, कैमरा वगैरह। ट्वेंटी एट में जो है branded jeans, shoes, five star hotel, internet services, telephone, पान मसाला, ये सब चीज़ें जो हैं ट्वेंटी एट के रेशियो में रखी गई हैं, ठीक है ना। गाइस जो शराब है पूरी तरह से जीएसटी से बाहर है और शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाएं भी जीएसटी से बाहर हैं। पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस को भी जीएसटी से बाहर रखा गया है, ठीक है। आगे अगला पॉइंट, जो जीएसटी है ना, सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप जो तैयार करने वाली समिति थी उसके अध्यक्ष थे असीम दास गुप्ता। ये उस समय पश्चिमी बंगाल के वित्त मंत्री भी थे, ठीक है। जो जीएसटी है तीन प्रकार का होता है, एस जीएसटी यानी कि स्टेट से मतलब है goods and service tax, central CGST goods and service tax, international goods and service tax IGST, ठीक है। बहुत आसानी से गाइज आप इसको समझिए और हर एक पॉइंट को समझना है। अब बात करेंगे जीएसटी काउंसिल की पूरा, ठीक है। तो जीएसटी काउंसिल, जीएसटी का गठन जो है आर्टिकल 279 ए के तहत हुआ, ठीक है। और जो ये जीएसटी काउंसिल है 12 सितंबर 2016 को इसका गठन हुआ। जो जीएसटी काउंसिल की संरचना है, स्ट्रक्चर है, इसमें भारत का वित्त मंत्री हेड होगा, राज्य कैबिनेट मंत्री इसमें शामिल होंगे और राज्य वित्त मंत्री भी इसमें शामिल होंगे, ठीक है।
अगला, जीएसटी का जो वार्षिक टर्नओवर, जीएसटी वार्षिक टर्नओवर की वह सीमा जिसके ऊपर कारोबारियों को जीएसटी का पंजीकरण व भुगतान करना होगा गाइस, तो लिमिट रखी गई है बीस लाख रुपए और विशेष राज्यों के लिए जो लिमिट है मात्र दस लाख रुपए है, ठीक है। अगला पॉइंट, राज्यों को जीएसटी से होने वाले नुकसान का कितने वर्षों तक केंद्र हंड्रेड प्रतिशत भरपाई करेगा? तो गाइस पाँच वर्ष तक ये बात कही गई थी तब, क्योंकि राज्य इसका विरोध कर रहे थे तो उस समय ये बात बोली गई थी। आठ प्रतिशत दर वाली वस्तुओं का कुल प्रतिशत गाइस उन्नीस प्रतिशत है, ठीक है, और अट्ठाईस प्रतिशत वाली जो वस्तुएं हैं उन्नीस प्रतिशत इसका टोटल रेशियो है। जीएसटी लागू जब हो जाएगी तो जीडीपी में जो वृद्धि का अनुपात है, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसे हम लोग बोलते हैं, आगे पढ़ेंगे इसके बारे में बहुत अच्छे से, तो दो प्रतिशत वृद्धि होगी ऐसा माना जा रहा था, ठीक है। जीएसटी तो वर्तमान में जो है गाइज ये 165 देशों में जीएसटी की व्यवस्था है। फ्रांस में सबसे पहले जीएसटी लागू हुआ था उन्नीस सौ चौवन, न्यूजीलैंड 1986, दक्षिण अफ्रीका 2000, मलेशिया 2016। ये कुछ ऐसे देश हैं जहां पर ये जीएसटी लागू हो चुका है। तो गाइज उम्मीद करते हैं कि आपके समझ में आया होगा जीएसटी। हर एक टॉपिक को, हर एक पॉइंट को हमने यहाँ पर कवर किया है, उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा, ठीक है। Thank you guys.